हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप ठीक होंगे। सो, आज हम डिस्कस करेंगे Piezoelectric Accelerometer. इससे पहले हमने तीन और एक्सेलरोमीटर पढ़े थे। I hope कि आपने वो वीडियोस देख लिए होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये क्या है। मेरा नाम है Anjali Sharma और आप हैं हमारे प्यारे से यूट्यूब चैनल EDUCATIONCANDLE पर। तो आइए शुरू करते हैं। इस एक्सेलरोमीटर में सेस्मिक मास का कांटेक्ट एक पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल से रहता है, इसीलिए इस एक्सेलरोमीटर को हम Piezoelectric Accelerometer कहते हैं। यहाँ पे हमने एक वर्ड यूज़ किया पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल। ये क्या होते हैं, सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है। तो आइए अब इनके बारे में जान लेते हैं। ये जो हमारे पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स होते हैं, ये ऐसे क्रिस्टल्स होते हैं जिस पे अगर आप वेरिएबल फोर्स देंगे या फिर अगर वहाँ पे वेरिएबल एक्सेलरेशन यूज़ हो रहा है तो इन क्रिस्टल्स में क्या होते हैं, चार्जेस जनरेट होने लगते हैं और उन चार्जेस की वजह से क्या होता है, वोल्टेज जनरेट होने लगता है। तो आइए अब इसका जो पूरा प्रोसेस है वो समझ लेते हैं। तो जब किसी क्रिस्टल जैसे क्वार्ट्ज या बेरियम टाइटनेट की सरफेस को प्रेस किया जाता है, यानी कि दबाया जाता है या उसे खींचा जाता है, तो क्रिस्टल की सरफेस पर चार्जेस आ जाते हैं। क्रिस्टल की एक सरफेस पर तो पॉजिटिव चार्ज होगा और उसकी जो दूसरी सरफेस होगी उस पर उतना ही नेगेटिव चार्ज होगा जितना कि पहली सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज है। तो अब क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, क्रिस्टल्स की सरफेस पे पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चार्जेस आ गए हैं, तो इन दोनों चार्जेस की वजह से क्या होगा, क्रिस्टल की सरफेस के बीच वोल्टेज जनरेट होने लगेगा। तो जब आपका जो क्रिस्टल की सरफेस है उसके बीच वोल्टेज जनरेट होगा तो उस वोल्टेज की वैल्यू क्या रहेगी, क्रिस्टल की सरफेस पर जितना चार्जेस जनरेट हुए हैं, यानी कि क्रिस्टल की सतह पर जितना आवेश उत्पन्न हुआ है और क्रिस्टल धारिता का जो रेशो होगा उसके बराबर होगा। मैं रिपीट कर देती हूँ, ये जो आपका वोल्टेज है इसका मान किस पे डिपेंड करेगा, जितना क्रिस्टल पर चार्जेस हैं, जितने क्रिस्टल पर चार्जेस हैं, चाहे आप पॉजिटिव चार्ज लीजिए या नेगेटिव चार्ज लीजिए, क्योंकि दोनों क्या हैं, सेम ही हैं। तो जितने क्रिस्टल पर चार्जेस हैं और जितनी क्रिस्टल की धारिता है यानी कि कैपेसिटी है, उनके रेशो को हम क्या कहेंगे, वोल्टेज, यानी कि उनका रेशो जितना होगा उतना ही जो वोल्टेज है वो भी होगा। इसी फिनोमिना को, इसी घटना को हम क्या कहते हैं, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं। सो I hope कि अब आपको समझ आ गया होगा पीजो इलेक्ट्रिक क्या होता है। पीजो इलेक्ट्रिक एक टाइप के क्रिस्टल्स होते हैं जिनके अगर आप वेरिएबल फोर्स देते हैं या वेरिएबल एक्सेलरेशन देते हैं तो उसकी वजह से क्या होगा, वेरिएबल फोर्स लगेगा उन पे। तो जब उन पे वेरिएबल फोर्स लगता है इन क्रिस्टल्स पे, तो इनमें क्या होता है, चार्जेस जनरेट होने लगते हैं और उन चार्जेस की वजह से इनमें वोल्टेज जनरेट हो जाता है। और वो वोल्टेज जो होता है उसकी वैल्यू कितनी रहती है, जितना क्रिस्टल पर चार्ज है और जितना उस क्रिस्टल की कैपेसिटी है, उन दोनों के रेशो की जो वैल्यू होगी, उन दोनों का रेशो करने पर जो हमें मान मिलेगा वही आपके वोल्टेज का भी मान होगा। अब इसके कुछ मेन पार्ट्स डिस्कस कर लेते हैं। सो इसमें सबसे नीचे होती है बेस प्लेट, उसके ऊपर पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स रखे जाते हैं। पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स के ऊपर सेस्मिक मास रखा जाता है और सेस्मिक मास स्प्रिंग से कनेक्टेड होता है और वो स्प्रिंग हाउसिंग से कनेक्टेड होती है। सो ये होते हैं इसके मेन पार्ट्स। अब अगर इसकी कंस्ट्रक्शन की बात करें तो इसमें सबसे नीचे एक बेस प्लेट लगाई जाती है और उस बेस प्लेट के ऊपर हम जो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स हैं, जिनकी मैंने प्रॉपर्टी अभी आपको बताई क्या होती है, उन क्रिस्टल्स को रख देते हैं और उन क्रिस्टल्स के ऊपर हम सेस्मिक मास रखते हैं। सेस्मिक मास उसके ऊपर क्यों रखा गया है? क्योंकि जब मास में वेरिएशन होगा तभी हमारे जो क्रिस्टल्स हैं उन पे भी वेरिएबल फोर्स जो है वो काम करेगा। सो, हमने इन क्रिस्टल्स के ऊपर रखा है सेस्मिक मास को। अब सेस्मिक मास को एक स्प्रिंग की हेल्प से हाउसिंग से कनेक्टेड कर दिया है, जिससे हमारा ये जो पूरा एक्सेलरोमीटर है ये बनके तैयार हो गया है। यहाँ पे जो आपको आउटपुट मिलेगा वो मिलेगा पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स से। और अब ये जो हमारा पूरा एक्सेलरोमीटर है इसको हम जो भी हमारी वाइब्रेटिंग बॉडी है, यानी कि जो भी वस्तु है जो कंपन कर रही है, उसके ऊपर लगा देते हैं। सो ये होती है हमारा पूरा Piezoelectric Accelerometer का कंस्ट्रक्शन। अब इसकी वर्किंग के बारे में बात कर लेते हैं। तो जब आपका ये जो एक्सेलरोमीटर है इसको वाइब्रेटिंग बॉडी के ऊपर आप लगाते हैं तो जब आपकी बॉडी वाइब्रेट करना स्टार्ट होगी तो उसकी वजह से एक्सेलरोमीटर की जो हाउसिंग है वो भी वाइब्रेट करना शुरू करेगी। और जब हाउसिंग वाइब्रेट करेगी तो हाउसिंग के साथ ही हमारी एक क्लिप स्प्रिंग कनेक्टेड है, तो जब वाइब्रेट करेगी आपकी जो हाउसिंग है वो, तो उसकी वजह से क्लिप स्प्रिंग में कुछ ना कुछ डिफ्लेक्शन आएगा और उस डिफ्लेक्शन की वजह से जो आपका मास है वो क्या करेगा, नीचे की ओर आने लगेगा। और जैसे ही आपका जो मास है वो नीचे आएगा तो वो क्या करेगा, नीचे हमारे पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स रखे हुए हैं, तो वो जो मास है वो क्या करेगा, उन पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स को दबाएगा, उन्हें प्रेस करेगा। और जैसे ही वो उन क्रिस्टल्स को प्रेस करेगा तो उससे क्या होगा, चार्जेस जनरेट होने लगेंगे और चार्जेस की वजह से वोल्टेज जनरेट होने लगेगा। और वोल्टेज क्यों जनरेट हो रहा है, चार्जेस क्यों जनरेट हो रहे हैं, क्योंकि ये बॉडी जो है वो वाइब्रेट कर रही है। वाइब्रेट कर रही है तो क्या हो रहा है, वेरिएबल एक्सेलरेशन लग रहा है, वेरिएबल फोर्सेस लग रहे हैं। इस वजह से जो आपके क्रिस्टल्स हैं उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी दिखानी स्टार्ट कर दी, यानी कि उन्होंने चार्जेस को जनरेट करना शुरू कर दिया। तो अगर यहाँ पे जो आपके क्रिस्टल की सरफेस है उस पर एफ फोर्स लगने पर कैपिटल क्यू चार्जेस जनरेट होते हैं, तो वहाँ एक हम सूत्र यूज़ कर सकते हैं, एक फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, जो क्या होगा, capital Q it's equal to D capital M A. यहाँ पे कैपिटल क्यू क्या है, वेरिंग चार्ज, जो क्या लग रहा है, वेरिएबल फोर्स की वजह से जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पे जो कैपिटल क्यू है वो क्या है, वेरिंग चार्ज है। स्मॉल डी है क्रिस्टल की charge sensitivity, small A acceleration है और कैपिटल एम तो हम जानते ही हैं सेस्मिक मास है।
अगर जो क्रिस्टल की कैपेसिटेंस है वो कैपिटल सी हो, तब यहाँ पे क्या होगा, एक फॉर्मूला यूज हो जाएगा, वो क्या होगा, V it's equal to Q by C. तो यहाँ पे हम Q की वैल्यू पुट कर देंगे, जो हमारी पहली इक्वेशन थी, जो पहला फॉर्मूला था उससे small d M by A divided by C. So यही होता है Piezoelectric Accelerometer. लेकिन इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ती है कि ये आप सिर्फ वहीं यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे वेरिएबल फोर्स हो, यानी कि ये जो आपको इफेक्ट है केवल वेरिएबल फोर्स के लिए ही देखने को मिलेगा। अगर आप सोचेंगे कि कांस्टेंट फोर्स है और वहाँ आप इन्हें यूज़ कर लें तो वहाँ ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि ये केवल वेरिएबल फोर्स पे ही वर्क करते हैं। जब वेरिएबल फोर्स होगा तभी इनमें जो चार्जेस हैं वो जनरेट होते हैं और चार्जेस की वजह से वोल्टेज जनरेट होता है। तो ये तो हो गई हमारे Piezoelectric Accelerometer की बात। अब हम इसकी कुछ विशेषताएं देख लेते हैं, यानी कि फीचर्स ऑफ पीजो इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर। तो इसकी जो सबसे पहली विशेषता है वो क्या है, ये एक्सेलरोमीटर छोटे बेलन के आकार में उपलब्ध होते हैं, यानी कि ये जो एक्सेलरोमीटर एक्सेलरोमीटर होंगे ये आपको बहुत ही छोटे से सिलेंड्रिकल शेप में देखने को मिलेंगे। और इनका जो डायमीटर इंटू लेंथ होती है वो क्या होती है, नॉर्मली 15 mm इंटू थर्टीन एम एम के आसपास होती है। इस एक्सेलरोमीटर का जो वेट है वो बहुत ही कम होता है, लगभग 25 ग्राम या 50 ग्राम तक के आसपास ही आपको जो ये एक्सेलरोमीटर होते हैं वो मिलते हैं। इनकी नेचुरल फ्रिक्वेंसी नॉर्मली 35 किलो हर्ट्ज़ होती है, सो इसलिए ये हाई फ्रिक्वेंसी के वाइब्रेशंस के मेजरमेंट के लिए यूज़ किए जाते हैं। इनके द्वारा हम प्लस माइनस 250 ग्राम से प्लस माइनस 10,000 ग्राम तक का जो वाइब्रेशन का एक्सेलरेशन है वो फाइंड कर सकते हैं। सो ये होते हैं हमारे फीचर्स कुछ हमारे जो पीजो इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर है उसके। सो, आज के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो अच्छे से समझ आई हो और आपके लिए हेल्पफुल भी रही हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप जानते हैं क्या करना है, लाइक, शेयर और कमेंट। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, thank you so much.